रफीकंच प्रखंट के ग्राम पंचायत भेटनिया गाओं में आजादी के 75 साल बीच जाने के बाद भी पूल और जरजर सड़क का निर्मान नहीं हुआ जिससे आक्रोसित ग्रामिन सड़क पर ही धान की रोपनी करने लगे गुसाई ग्रामिनों ने बताया कि भेटनिया गाओं के मदार नदी में पूल नहीं होने के कारण लगबक तीन पंचायत की बेटिया, इटार एवं बोर पंचायत के दरजनों गाओं के छात्र, किसान मजदूर एवं अन्य लोगों को बरसात के मौसम में आवगमन के लिए नाओ का सहारा लेना पड़ता है हलकी बारिस में ही नदी का पानी गाओं में गुष जाता है जिससे आम जीवन काफी कस्ट में हो गया है वहीं गाओं में उच विद्याले नहीं होने के कारण जाखिम गाओं के छात्रों को पढ़ने के लिए दूर जाना पड़ता है जा समस्य होती है आपकी बारिस में दिखिए हमारे गाउं में बारीश को ज़से और वह बेटनिया जो है यहां विद्याले है ठीक है डिक एक इसके वज़ा से हम भरा ही पोथू हम नहीं हमारे आउ गाउं के छात्र हैं चात्रा वह भी पढ़ने जाते हैं और बारीश होने के कई बर नाव नदी में पल्टी मार दी जिसमें बाल बाल लोग बच गए वहीं भेटनिया इदरार पत काफी जरजर स्थिती में होने के कारण लोगों ने विरोध में सड़क पर ही धान की रोपनी कर दी अब धान जो सड़क पर रूप रहे हैं इसका क्या करन है और क्या कहना चाहते हैं इस पर इकर है कि हमारे बिहार सरकार केंश सरकार सुने रोड बनाए यह हमारे बेटनियां कम से कम 3000 वादी है और ऐसी समस्या है हमारे गाउं का समस्या जहें से नदी का है नदी में पूल नहीं है हमारे बहुत पूर्बज यह से यहां गुजर गए बोड़ बजूर और अभी तक के पूल नहीं हुआ है कम से कम 75 वरस से जादे यह से अजादी का हो गया है और तो पर भी आज ते के पूल नहीं बना हमरे संसद बिधाय कि यह सब जितना भी है और भोट ले करके चले जाते हैं कि पूर्ट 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 पूर्ट